Assalamu alaikum welcome to student tube आज के इस लेक्शर में हम chapter 4 icon part 1 business math book है शाहिर जमाल की chapter है function and their graph आज के इस लेक्शर में हम solve करेंगे 4.68 question find the equation of a straight line which satisfies the following condition अब यहाँ पर दो requirement है first है slope is equal to 2 upon 3 y intercept is equal to 1 upon 2 दोनों से हमें equation बनानी है ठीक है so जब भी हमाएपा slope और intercept दिया वा हो तो हमें पता है requirement 1 है क्या हाएगा y is equal to m x plus c ठीक है so y is equal to m जो है वो क्या है slope m जो है slope को represent करता है तो 2 upon 3 x plus c जो होता है वो होता है y intercept वो है 1 upon 2 अब यहाँ पर लेना है lcm so 3 और 2 का लेंगे तो 6 आ जाएगा अब यहाँ पर 1 upon 2 multiply by 6 करें तो 2 1s are 2 2 3s are 6 यह आ गया 3 3 1s are 3 होकर ठीक है सिबाद 2 upon 3 multiply by 6 so 3 बंजा 3 3 2s are 6 and 2 2s are 4 x ठीक है so y is equal to 4 x plus 3 आ गया और 6 वहाँ चला गया तो equation क्या बनी 6 y is equal to 4 x plus 3 answer अगली requirement है हमाए पास slope में है minus 6 upon 5 और points हमाए पास 5 upon 2 and 4 upon 3 सबसे पहले हम देखने है कि यहाँ पर जो formula है वह कौन सा लगेगा तो यहाँ पर points दिएवे है और slope दिएवेड act means requirement 2 में लगेगा y minus y1 is equal to m और x minus x1 ठीक है so y हमारे पास नहीं है y1 में क्या है हमारे पास y1 में है 4 upon 3 4 upon 3 is equal to m में हमारे पास minus 6 upon 5 then x minus x1 में क्या है x1 में हमारे पास 5 upon 2 5 upon 2 तो अब यहाँ पर हम यह 5 जो है यहाँ पर आएगा तोनों के साथ multiply होगा यहाँ पर रहे जाएगा minus 6 x minus 5 upon 2 तो यह हो गया 5y minus 5 4s are 20 upon 3 is equal to minus 6 यहाँ पर multiply होगा so minus 6 x minus 6 5s are 30 upon 2 तो तो 5y minus 20 upon 3 is equal to यह minus 6 x ही रहा minus 2 1s are 2 2 1s are 2 और वहाँ गया तो 2 5s are 15 15 15 होगा अब यहाँ पर यह है 5y इधर ही रहा minus 20 is equal to minus 6 x minus 15 अब यहाँ पर यह जो 3 है इन दोनों से होगा multiply तो यह हो जाएगा 5y minus 20 is equal to 36 18 x minus का फिर minus का 3 को हमने 15 से multiply करना है 3 multiply by 15 45 ठीक है तो अब है हमारे पास यहाँ पर 5y इधर ही रहेगा minus 20 इधर जाएगा minus 45 तो यह और यहाँ पर यह माइनस ही प्लस हो गया ठीक है यह प्लस है, यह प्लस का है, ठीक है, प्लस का 45 और माइनस का 20 इदर आके प्लस का हो गया, ठीक है, तो यहाँ पर जब हम माइनस 6 को जब 5 अपन 2 से कर रहे थे, तो माइनस माइनस प्लस हो गया था, ठीक है, तो अब यहाँ पर यह हो गया, माइनस 18x, दोनों प्लस हो गया, तो य तो यह था आज का कुश्चन उमीद करती हूं आपको अच्छे समझ आ गया होगा मजीद एक्सराइज और कुश्चन के लिए चैनल को करें सब्सक्राइब और साथ ही अपने क्लासमेड और फ्रेंड से शेयर भी जरूर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफिस